Hi everyone, I am Meetu. I hope आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपको अपने घर का टूर कराने वाली हूँ। आई होप आप सबको अच्छा लगेगा। There is a two lift and another person can not use it. इनको सिर्फ हम ही यूज़ कर सकते हैं और कोई बंदा यूज़ नहीं कर सकता, मतलब जो इस यूनिट में है ना वही यूज़ कर सकते हैं। और ये एक अलग डोर है आउटसाइड का। मेरे घर में ना तीन मेन गेट, मतलब तीन गेट हैं। मेन गेट एक है और दो गेट आउटसाइड के हैं। यहाँ पर मैंने कुछ डोमेस्टिक थिंग्स रखी हुई हैं अपनी, जो डेली यूज़ में नहीं आती, जैसे कि कार सीट है, बेबी स्टॉलर्स हैं, कुछ एक्स्ट्रा थिंग्स हैं। क्योंकि लॉकडाउन है तो हम कहीं जा नहीं रहे हैं तो कार सीट भी यूज़ नहीं होती, स्टॉलर भी यूज़ नहीं होता, तो मैं यहाँ रख लिया करती हूँ। ये है मेरा मेन गेट और ये कबर्ड है, इसमें काफ़ी सारा सामान है, शू रैक भी है इसी के अंदर। इसमें मेरा काफ़ी सामान आ जाता है तो मुझे काफ़ी कंफर्टेबल है। And there is a big mirror. देखिए ये कुछ टू स्टूल्स हैं जो शूज़ पहनने के लिए, बैठ बैठने के लिए कंफर्टेबल है। ये देखिए, this is the living room. ये लगभग फिफ्टीन हंड्रेड स्क्वायर फीट है। हमारे लिए काफ़ी है because we are a four member, so it's enough. पहले मेरे पास काफ़ी बड़ा घर था तो सफाई करने में भी ना बहुत दिक्कतें आती थी। ये हमने अभी रिसेंटली ही चेंज किया है, बट ये क्लिप पुरानी है, ये ट्वेंटी फिफ्थ फैब की है। उस दिन मेरे बेटे का बर्थडे था, बड़े वाले का। तो मुझे ये ना ये अपनी सिस्टर इन ला को वीडियो शूट करके देना था। वो मांग रही थी कि अपने नए घर की देना। तो अभी मेरा सारा सामान कुछ अच्छे से एडजस्ट भी नहीं था, बट मेरी जैसी भी थी मैंने दे दिया था, बिकॉज़ बर्थडे से कुछ ही दिन पहले हम यहाँ पर मूव हुए थे। ये लिविंग रूम है, काफ़ी बड़ा है ये, और फिफ्टीन हंड्रेड स्क्वायर फीट ना सच में बहुत है हमारे लिए। पहले हमारे पास कम से कम एटीन हंड्रेड स्क्वायर फीट था, बट वो सच बताऊँ यूज़ नहीं होता था इतना। और सफाई भी सच में बहुत ज़्यादा होती है, जितना बड़ा घर उतनी ही सफाई। और अब तो मेड्स भी नहीं, नहीं आती हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। ये ओपन किचन है, मेरे लिए काफ़ी है, इसमें मेरा सारा सामान एडजस्ट हो गया है आराम से। ये देखिए, इस कुछ कबर्ड्स हैं।
और मैं ना हर मंथ अपना किचन चेंज करती रहती हूँ। कभी कुछ सामान, कहीं ये छोटे से गनू है, <laughs> मैं इनको हमेशा अपने किचन में रखती हूँ। मैं हमेशा चेंज करती रहती हूँ चीज़ों को, कोई चीज़ कभी हर मंथ ना मैं डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें करती रहती हूँ। मुझे अच्छा लगता है घर में सेटिंग्स चेंज करना। यहाँ पर ये वॉशिंग एरिया है, यहाँ पर एक फ्रंट लोडेड मशीन है और एक ये ड्रायर है। बट ड्रायर का मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ सीरियसली, बिकॉज़ जब बेडशीट धुलती हैं तभी मैं यूज़ करती हूँ। और यहाँ एक डोर और है, यहाँ पर बाहर की साइड ना स्टेयर्स भी हैं और एक वर्कर्स के लिए भी लिफ्ट है। बट इस गेट को ना हम बहुत ही कम यूज़ करते हैं, बिकॉज़ इस गेट से ना मेड्स वगैरह आती हैं और इधर से एक लिफ्ट है जो वर्कर्स के लिए है। और ये है हमारा प्यारा सा टेंपल। ये हमेशा ना मुझे एकांत में ही पसंद है, मुझे घर के अंदर या मतलब बेडरूम वगैरह में बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो मुझे हमेशा एक अलग स्पेस चाहिए होता है जहाँ मैं अपना पूजा का स्थान बना सकूँ। और यहाँ पर ना कोई आता जाता भी नहीं है, मेड्स भी नहीं आती हैं, इनकी इसकी सफाई मैं खुद ही करती हूँ। आप देख सकते हैं बड़ा है काफ़ी, हमारे लिए तो काफ़ी है, फिफ्टीन हंड्रेड स्क्वायर फीट बहुत है हमारे लिए। ये एक पाउडर रूम है, ये भी बहुत रेयर यूज़ होता है, हम इसे यूज़ नहीं करते, इसको भी मेड ही यूज़ करती है। बिकॉज़ वो जब वो आती है ना तो इसी में अपना झाड़ू पोंछे का सामान रखती है और फिर यहीं से हैंड वॉश करके चली जाती है। तो हम इसको यूज़ नहीं करते हैं, मतलब यूज़ आता ही नहीं है बिकॉज़ बच्चों का अलग है, हमारा अलग है, तो हमें ये यूज़ करना ही नहीं पड़ता, यूज़ ही नहीं होता, तो हम इसको मोस्टली बंद ही रखते हैं। मेड ही ओपन करती है, वही बंद कर देती है। देन ये है मेरे बेटे का रूम, हिमांक का। ये उस दिन इसका ना बर्थडे था, तो जल्दी से मैंने काम घर का करके मेरी सिस्टर इन लॉ को चाहिए थी क्लिप, तो मैंने उनको बना के दे दी। और ये उसका स्टडी का कुछ सामान रखा हुआ है यहाँ पर, उसका वो प्रिंटर, लैपटॉप्स वगैरह जो भी बच्चों के गैजेट्स होते हैं पढ़ाई के लिए, आजकल तो यही साधन है बस, जब से ये ऑनलाइन चला है। ये कबर है, इसी इसमें इसी का सारा सामान रखा हुआ है, हमारा इसमें कुछ नहीं है, उसी का इतना सारा सामान है। ये उसी का वॉशरूम है, काफ़ी बड़ा है ये भी, आप देख सकते हैं।
यहाँ पर ना एक विंडो है और इस विंडो को मैं हमेशा खोल के रखती हूँ, जिससे कि थोड़ा घर में थोड़ी हवा आ सके। बिकॉज़ यहाँ पर ना रेलिंग लगी हुई है, बट और कहीं पर ना रेलिंग नहीं है तो मैं सारी विंडो बंद रखती हूँ बिकॉज़ मेरा छोटा वाला बेटा बहुत ज़्यादा नोटी है तो मैं उसके डर की वजह से बंद रखती हूँ। मैंने ये परमानेंट लॉक की हुई है सारे रूम्स की विंडोज़। इसके रूम से कुछ ऐसा व्यू दिखता है, मैंने पहले भी वीडियो में आपको दिखाया है। एक मैदे का टावर बन रहा है। और ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये है मेरी प्रीवियस बिल्डिंग, मैं इसमें पहले रहा करती थी। मुझे अपने घर की हर विंडो से ये दिखती है। ये भी काफ़ी अच्छी सोसाइटी थी, बट थोड़ा कुछ चेंज करना था हम लोगों को, इसीलिए हमने मूव किया। ये मैं लाइन से जो आपको दिखा रही हूँ ना, ये तीन चार से लेके चार पांच टेम्पल्स हैं, या मैं आपको दिखा रही हूँ जो फिंगर से। ये एक दूसरी सोसाइटी है, दुआ सेंट्रल है ये, आई थिंक, हाँ दुआ सेंट्रल ही है नाम है बिल्डिंग का। ये मोनो ट्रेन है, जैसे दिल्ली की मेट्रो ट्रेन है। मुझे दिल्ली की ट्रेन ना याद आ जाती है जब मैं इस मोनो ट्रेन को देखती हूँ, बिकॉज़ बहुत साल हो गए मेट्रो में बैठे हुए भी। ठीक इसी रूम के सामने हमारा मास्टर बेडरूम है। मैंने घर की सेटिंग भी अच्छे से नहीं की थी क्योंकि बर्थडे से कुछ ही दिन पहले हम आए थे। आप देख भी सकते हैं मेरा ये कुछ लगेज भी ऐसे ही रखा हुआ है अभी, जो अनपैक्ड है। बट बर्थडे था, शाम को दो या तीन ही लोग बुलाए थे हमने ऑफिस के, तो उनकी भी तैयारी करनी थी। आप देख सकते हैं, क्योंकि लॉकडाउन में बुला भी नहीं सकते, ना ज़्यादा कुछ कर सकते, ना कहीं जा सकते। हम पिछले वन एंड हाफ ईयर से सब कुछ घर में एंजॉय कर रहे हैं, बल्कि सभी कर रहे हैं। ये कबर्ड है मेरे और मेरे हस्बैंड का, बहुत बड़ा है, इसमें बहुत सारा स्पेस है कि दिन मैं अंदर से भी आपको दिखा दूँगी। ये ड्रेसिंग एरिया है और ये वही मेकअप एसेसरीज़ हैं जो सभी औरतें यूज़ करती हैं, बट मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ, बट होती सभी के पास हैं। अब जब कहीं जाते ही नहीं तो कहाँ यूज़ करें। इसमें भी बहुत सारा सामान रखा हुआ है अंदर, इसमें काफ़ी स्पेस है। घर में सामान हो ही जाता है जब बच्चे होते हैं साथ में। ये है मास्टर बेडरूम का बाथरूम। ये एक बड़ा वॉशरूम है जो मेरे और मेरे हस्बैंड का है।
और यहाँ से पूरा kuala lumpur दिखता है, बट हम बहुत कम ही इसका विंडो ओपन करते हैं बिकॉज़ छोटे बेटे के डर की वजह से विंडो सारी ही क्लोज़ रखते हैं। यू नो हमने थोड़ा ना परमानेंट लॉक किया हुआ है, कुछ इनकी विंडोज़ के अंदर लॉक सिस्टम लगाया हुआ है जिससे कि ये ओपन ना हो, बिकॉज़ वो सच में ही बहुत ज़्यादा नोटी है, उसका कुछ नहीं पता कि वो कब क्या कर दे। और वैसे भी बच्चों का ना कुछ नहीं पता होता कि, कि वो कब कौन सी शैतानी कर बैठे, इसीलिए हम थोड़ा सा स्कैर्ड हैं और इसीलिए सारी विंडोज़ हम बंद रखते हैं। ये इसमें ग्लास लगा हुआ है बीच में और उधर शावर लेने के लिए है। काफ़ी बड़ा है ये वॉशरूम, काफ़ी स्पेस है इसमें। मेरा बेटा भी ओपन करके दिखाएगा इसका कर्टन। ये देखिए, यहाँ से आप पूरा kuala lumpur देख सकते हैं। बट कौन इनको खोलता है, सुबह तो वैसे ही इतना जल्दी होता है सब काम, नहाना धोना, किसी के पास इतना टाइम ही नहीं है कि हाँ बाहर का कुछ नज़ारा देखें। ये तो हम कभी भी ओपन नहीं करते हैं। ये आपको दिखाना था कि हाँ यहाँ से कुछ ऐसा व्यू है, तो इसलिए मेरे बेटे ने ओपन कर दिया। और ये सेकंड विंडो का है, इसी के साइड में मैं इसको भी ओपन करके दिखाऊंगी। यहाँ से फिर से मेरी previous building we can see, ये देख सकते हैं, हर विंडो से दिखती है मेरी प्रीवियस बिल्डिंग। बाहर से बहुत तेज़ नॉइज़ आ रहा है एम्बुलेंस का, और एम्बुलेंस सच में मुझे उसकी आवाज़ से ही बहुत डर लगता है। मैं रिकॉर्डिंग भी अपने कमरे में ही करती हूँ जिससे कि बाहर का कोई नॉइज़ ना आ सके। ठीक इसी तरह से मेरा घर का टूर फिनिश हुआ। आई होप आपको मेरा घर अच्छा लगा होगा, जैसा भी है। और यहाँ मैं सुन रही थी I think Hanuman Chalisa. Yes, जब भी मैं खाली होती हूँ ना तो मैं कुछ ना कुछ भजन लगा के रखती हूँ जो मुझे सच में ही बहुत अच्छे लगते हैं, वरना बच्चे तो आपको पता ही है देखने ही नहीं देते टीवी। आई होप आपको मेरा घर अच्छा लगा होगा, थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।